Friends, welcome to Knowledge Hub. Dubai में घूमने के लिए बहुत सी खूबसूरत जगह हैं। अपनी वीकेंड की छुट्टियों के लिए दुबई में हर साल कई टूरिस्ट आते हैं, लेकिन आज हम आपको दुबई के सबसे बड़े गार्डन के बारे में बताने जा रहे हैं। दुबई का ये मिरेकल गार्डन दुनिया के सबसे बड़े फ्लावर गार्डन के लिए मशहूर है। यहाँ बहुत बहुत सारे खूबसूरत और रंग बिरंगे फूल हैं, जिसे देखने के लिए टूरिस्ट दूर दूर से आते हैं। इन गार्डन में पवन चक्की और इंद्रधनुष के आकार में फूलों को लगाया गया है। यहाँ पर आने के बाद आपका घर वापस जाने का मन नहीं करेगा। दुबई में बना मिरेकल गार्डन बहत्तर हज़ार वर्ग मीटर के लंबे चौड़े एरिया में फैला हुआ है और इसके तकरीबन 18 एकड़ के दायरे में फूल लगाए गए हैं। यह गार्डन दुनिया के सबसे बड़े फ्लावर गार्डन के लिए मशहूर है। इसे देखने के लिए हर साल हज़ारों की मात्रा में पर्यटक आते हैं। इस गार्डन में फूलों को घर के आकार से लेकर इंद्रधनुष के आकार में लगाया गया है। फूलों से भरा मिरेकल गार्डन रेगिस्तान के बीचों बीच बना हुआ है। इस गार्डन में चार करोड़ पचास लाख फूल लगे हुए हैं। इसका आकार ताजमहल की तरह बना हुआ है। यहाँ पर फूलों को देखकर ऐसा लगता है मानो फूलों की नदियाँ बह रही हो। यहाँ पर आने वाले पर्यटकों को छांव देने के लिए छतरी से छत बनाई गई है। इस गार्डन में एक छोटा सा तालाब भी है, जो कि इसकी खूबसूरती में चार चाँद लगाता है। रेगिस्तान के बीचों बीच होने के कारण पर्यटकों के लिए यहाँ तक पहुँचना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन अब यहाँ पर्यटकों के लिए खास इंतज़ाम कर दिए गए हैं। आप यहाँ डेजर्ट सवारी के द्वारा पहुँच सकते हैं। आप इस गार्डन में दस हज़ार से भी ज़्यादा वैरायटी के फूल देख सकते हैं और इसे करोड़ों फूलों से सजाया जाता है। इस गार्डन की सबसे खास बात यह है कि इसमें फूलों का बगीचा नहीं है, बल्कि फूलों को एक शेप में ग्रो किया गया है। यहाँ ताजमहल का स्ट्रक्चर, महल, मोर, हट और फूलों की नदियाँ देखने को मिलेंगी। इस गार्डन में हर मौसम में फूल उगते हैं, मगर बारिश के मौसम में इस गार्डन का नज़ारा देखने काबिल होता है, क्योंकि यहाँ बड़े आकार में पेड़ों की शाखाएँ फैल जाती है। इस गार्डन में करोड़ों फूल हैं, जिन्हें कृत्रिम शाखाओं के ज़रिए ऊपर नीचे फैलाया गया है। फूलों की विभिन्न प्रजातियों के इस गार्डन में बटरफ्लाई गार्डन भी है, जहाँ आप फूलों पर रंग बिरंगी पंद्रह हज़ार प्रजातियों की तितलियों को मंडराते हुए देख सकते हैं।
यहाँ पर फूलों को सींचने के लिए वेस्ट वाटर का इस्तेमाल किया जाता है और हर रोज़ दो लाख गैलन पानी का इस्तेमाल किया जाता है। इस गार्डन में घूमते घूमते अगर आप थक जाएँ तो आपको रेस्ट करने के लिए ख़ास तरह के कमरे भी प्रोवाइड कराए जाते हैं, जिसमें आपको फूलों के बीच सुलाया जाता है। हर साल यहाँ का स्ट्रक्चर बदलता रहता है। Okay friends, thanks for watching this video.